इस वीडियो में एक पिनाफोर ड्रेस बनाना सीखेंगे, जिसमें के अंदर आप टॉप जो है खुद सिल भी सकते हैं या फिर कोई भी तरह की टी शर्ट भी पहन सकते हैं। और ऊपर जो पार्ट होता है ये पिनाफोर ड्रेस का पार्ट है। साइड सीम में बटनिंग भी कर सकते हैं, फ्रिल लगा सकते हैं, आप चाहे जैसे बना सकते हैं। नेकलाइन को piping के साथ फिनिश कर सकते हैं। इस तरह से aline शेप के साथ भी बना सकते हैं, जिसमें यहाँ पर स्ट्रिंग डाली हुई है और अंदर वाइट कलर का टॉप है जो कि फुल स्लीव का है और स्लीव बॉटम जो है यहाँ पर इलास्टिक लगाकर इसको फ्रिल के जैसे फिनिश किया हुआ है। या फिर पिनाफोर को सामने फुल ओपन रखकर बटनिंग कर सकते हैं और यहाँ पर एक बो से सजाया हुआ है, अंदर फुल स्लीव की शर्ट बना सकते हैं। ये पिनाफोर ड्रेस के लिए मेज़रमेंट कैलकुलेशन है और इस तरह से ये ड्राफ्टिंग का इंस्ट्रक्शंस लिखा हुआ है। ये अंदर के लिए है, ब्लाउज़ के लिए, और ये टॉप पार्ट है, ये स्लीव है। ये ड्राफ्टिंग इंस्ट्रक्शंस लिखा हुआ है जिसको आप कॉपी कर सकते हैं या सेव कर सकते हैं। ये कंटिन्यू है फाइव टू एट वाला पार्ट स्लीव का, और इसके साथ ही कटिंग पार्ट्स के बारे में इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं और नीचे स्टिचिंग इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है। ये ब्लाउज़ के लिए ड्राफ्टिंग है जिसमें ज़ीरो टू वन और टू टू थ्री कुल लंबाई है ब्लाउज़ की, जिसमें छाती के नाप के आधे भाग में दो इंच जोड़कर निशान लगाएं। कुल चौड़ाई ज़ीरो टू टू और वन टू थ्री होगी। छाती के नाप के चौथे भाग में एक इंच ढीले के लिए और आधा इंच सिलाई के लिए लेकर निशान लगाएं। ज़ीरो टू फोर कंधे के नाप के आधे भाग में वन फोर्थ इंच जोड़कर निशान लगाएं। फोर टू फाइव आधा इंच है नीचे। ज़ीरो टू सिक्स छाती के नाप के बारहवें भाग के बराबर गले की चौड़ाई का निशान है। पाँच और छः को जोड़ें। ज़ीरो टू सेवन छाती के नाप के बारहवें भाग के बराबर है पीछे के गले की लंबाई।
ज़ीरो टू एट छाती के नाप के बारहवें भाग में एक इंच और जोड़कर आगे के गले की लंबाई का निशान लगाएँ और गले का आकार बनाएँ सात और छः पर पीछे के लिए और आठ और छः पर सामने के भाग के लिए। ज़ीरो टू नाइन छाती के नाप के चौथे भाग के बराबर है बगल की लंबाई के लिए। टू टू टेन भी बराबर है ज़ीरो टू नाइन के। नौ नौ और दस को जोड़कर एक सीधी लाइन बनाएँ। इसके बाद बगल का आकार बनाएँ, चार, पाँच और बारह एक सीधी लाइन है। तेरह, चार और बारह के बीच का बिंदु है। तेरह और दस पर पीछे के बगल का आकार बनाएँ। तेरह से चौदह अंदर की तरफ़ चौथा इंच का निशान लगाएँ और पाँच, चौदह और दस पर आगे के बगल का आकार बनाएँ। अभी इस टॉप पार्ट को एक, तीन, दस पीछे के बगल के आकार के लिए तेरह, पाँच, छः और पीछे के गले के आकार के साथ सात पर काटें। इसको रखकर आगे के बगल, आगे के भाग के लिए पीछे के भाग को रखकर आउटलाइन बना लें और फिर आगे के लिए गले का आकार और बगल का आकार बनाएँ और इसको कट करें। एक, तीन, दस, चौदह, पाँच, छः और आठ पर। ये बाह के लिए ड्राफ्टिंग है। ज़ीरो टू वन बाह की लंबाई है। बाह की लंबाई थ्री फोर्थ इंच लेंथ भी ली जा सकती है या फिर फुल लेंथ भी ली जा सकती है। छोटी बाह पिनाफोर ड्रेस के साथ अच्छी नहीं लगती है तो आप बाह की लंबाई के साथ एक इंच ज़्यादा नीचे मोड़ने के लिए निशान लगाएँ। ज़ीरो टू वन और टू टू थ्री बाह की लंबाई का निशान है। ज़ीरो टू टू और वन टू थ्री बाह की कुल चौड़ाई है, छाती के नाप के चौथे भाग में आधा इंच जोड़कर निशान लगाएँ। चार ज़ीरो टू टू का मध्य बिंदु है। चार से पाँच अंदर की तरफ़ आधा इंच का निशान लगाएँ। छः ज़ीरो और चार के बीच का मध्य बिंदु है। छः से सात अंदर की तरफ़ आध चौथा इंच का निशान लगाएँ। पाँच से आठ एक इंच का निशान लगाएँ। दो से नौ बराबर है दो से चार के। नौ, पाँच, सात और ज़ीरो को स्केल के साथ जोड़ें। इसी तरह से नौ, आठ और सात को भी स्केल के साथ जोड़ें। स्केल से जोड़ने के बाद पॉइंटेड एरिया को पाँच पर, सात पर या अगर आठ पर भी आए तो उसको स्मूथ शेप देंगे और पीछे के बगल का आकार है नौ, पाँच और सात पर और आगे के बगल का आकार है नौ, आठ और सात पर।
एक से दस का निशान है कोहनी के घेरे का आधा और इसमें एक इंच ढीले के लिए और आधा इंच सिलाई के लिए लेकर निशान लगाएँ। नौ और दस को शेप के अनुसार जोड़ें। स्लीव को कट करेंगे एक, दस, नौ, पाँच, छः, ज़ीरो पर पीछे के बगल के आकार के साथ। ये स्लीव फोल्ड पे है, इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद एक तरफ आगे के बगल का आकार काटेंगे नौ, आठ और सात पर। पिनाफोर पार्ट है, टॉप पार्ट है, इसकी लंबाई ज़ीरो से वन और टू टू थ्री इसकी कुल लंबाई है। जितना आप फ्रॉक की लंबाई लेते हैं उतना ले सकते हैं, या छाती के नाप के बराबर भी ले सकते हैं, या छाती के नाप में दो से चार इंच जोड़कर निशान लगा सकते हैं। ज़ीरो टू टू और वन टू थ्री कुल घेरा है, घेरे के हिसाब से चौड़ाई ली हुई है, जिसमें छाती के नाप के चौथे भाग में चार इंच जोड़कर निशान लगाएंगे और एक चौकोर बनाएंगे ज़ीरो, वन, थ्री और टू पर। ज़ीरो टू फोर जैसे हमने यहाँ पर शोल्डर के लिए लिया है टॉप पार्ट में ब्लाउज़ में, उसी तरह से कंधे का आधा और उसमें चौथा इंच जोड़कर निशान लगाएंगे। चार से पाँच आधे इंच का निशान है। ज़ीरो टू सिक्स छाती के नाप के बारहवें भाग में आधा इंच जोड़कर निशान लगाएंगे। पाँच और छः को शेप से जोड़ेंगे। ज़ीरो टू सेवन गले की लंबाई का निशान है। यहाँ पर आगे और पीछे दोनों के गले की लंबाई एक ही होगी। छाती के नाप के चौथे भाग में डेढ़ से दो इंच जोड़कर निशान लगाएंगे। गले का आकार इस तरह से छः और सात पर बनाएं। ज़ीरो टू एट छाती के नाप के चौथे भाग में आधा इंच जोड़कर निशान लगाएंगे बगल की लंबाई के लिए। एट टू नाइन छाती के नाप के चौथे भाग में डेढ़ इंच ढीले के लिए और आधा इंच सिलाई के लिए लेकर निशान लगाएंगे। नाइन और थ्री को शेप से जोड़ेंगे। इसके साथ ही बगल का आकार बनाएंगे। Nine, five, eleven straight line है। ट्वेल्व, फोर और इलेवन के बीच का पॉइंट है। ट्वेल्व और नाइन पर पीछे के बगल का आकार बनाएंगे। ट्वेल्व टू थर्टीन आधा इंच का निशान लगाएंगे और फोर, थर्टीन और नाइन पर आगे के बगल का आकार बनाएंगे। फोर को कट करेंगे one, three, nine, twelve, five, six और सेवन पर। इसके बाद फोल्ड खोलकर पीछे आगे के बगल का आकार कट करेंगे नाइन, थर्टीन और फाइव पर। पिनाफोर ड्रेस को piping से सजाने के लिए क्रॉस स्ट्रिप्स कट कर लें।
क्रॉस स्ट्रिप्स किस तरह से कट करना चाहिए, piping बनाना चाहिए या फिनिशिंग करना चाहिए, इसके लिए hometailoringbykusumsharma में आप वीडियो देख सकते हैं। इसके साथ ही अगर collar लगाना हो नेकलाइन पर तो collar लगाने का भी वीडियो आपको hometailoringbykusumsharma में मिल जाएगा। तो आप ये दोनों वीडियो देख लें और उसी हिसाब से बाकी के स्ट्रिप्स वगैरह कट करें। साथ ही अगर ओपन रखना है तो प्लैकेट कट करना या फिनिश करना, स्टिच करना, ये भी आप hometailoringbykusumsharma में सर्च करके देख सकते हैं। पिनाफोर ड्रेस बनाने के लिए दो तरह के कपड़ों का इस्तेमाल करना चाहते हैं, एक प्रिंटेड और एक प्लेन, तो ब्लाउज़ के लिए प्लेन कपड़े का इस्तेमाल करें और प्रिंटेड से पिनाफोर ड्रेस बनाएं। स्टिचिंग करने का तरीका टॉप पार्ट का ब्लाउज़ का है। सबसे पहले बटनिंग फिनिश कर लें, चाहे फ्रंट में हो चाहे बैक में हो, बटनिंग फिनिश कर लें। उसके बाद कंधे जोड़ लें, आगे और पीछे के भागों के कंधों को जोड़ लें। उसके बाद नेकलाइन फिनिश करें, collar के साथ करें या आप जैसा चाहें वैसा करें। इसके बाद स्लीव के बॉटम को आप चाहें तो, अ, पिनाफोर के जैसे कपड़े की स्ट्रिप लगा सकते हैं, यहाँ भी लगाई हुई है। चाहे तो आप पफ बना सकते हैं, यहाँ पे गैदर की हुई है, नीचे भी और ऊपर भी, और चाहे तो आप प्लेन बना सकते हैं। स्लीव की बॉटम फिनिश कर लेने के बाद स्लीव को जोड़ें और इसके बाद साइड की सिलाई करें। साइड की सिलाई करने के बाद ब्लाउज़ के नीचे वाले पार्ट को, हेमिंग वाले पार्ट को फोल्ड करके स्टिच करके फिनिश करें। फोर के पार्ट को आगे और पीछे के भागों को मिला करके कंधे जोड़ लें। इसमें बटनिंग की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आगे और पीछे का गला दोनों बराबर है और बड़ा भी है, तो पहनने में आसान होगा। शोल्डर जॉइन कर लेने के बाद आप आर्म होल को और नेकलाइन को चाहें तो piping से फिनिश कर सकते हैं। इसके बाद साइड्स को जोड़ लें और चाहे तो फ्लेयर पार्ट को यूँ ही आप फोल्ड करके स्टिच कर लें या फिर फ्रिल से सजा सकते हैं। इस तरह से पिनाफोर ड्रेस आप सिलाई कर सकते हैं। दो तरह के कपड़ों को मैच करके एक सुंदर सी फ्रॉक बन जाती है।